Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 8 का maths NCERT chapter number first rational numbers, जिसकी एक्सरसाइज 1.1 का question number fifth. Question number fifth है हमारे पास, name the property under multiplication used in each of the following. यहाँ पर आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन के अंदर आपको नेम देनी है प्रॉपर्टीज की कि इन जो यहाँ पर प्रॉपर्टीज यूज हो रही है वो कौन सी प्रॉपर्टीज का यूज हो रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको इन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ बताना है कि कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर यूज़ हो रही है, ठीक है। तो उनके नेम्स आपको यहाँ पर सिंपली लिखने हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको प्रॉपर्टीज़ का नॉलेज होना चाहिए कि कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट पार्ट अगर हम देखें तो फर्स्ट पार्ट के अंदर हमारा क्या है, माइनस का four by five into one is equals to one into minus का फोर बाई फाइव। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है एक्चुअली में minus four by five into one, तो minus four by five into one करोगे तो क्या आएगा, माइनस का फोर बाय फाइव ही आएगा। या आप करो one into minus four by five तो क्या आएगा, माइनस का फोर बाय फाइव। मतलब कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि किसी भी नंबर को अगर हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं, हम इसको तो रब कर देते हैं, हालांकि मैंने आपको बताया है ये करके, लेकिन किसी भी नंबर को अगर हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं, we know that किसी भी नंबर को मान के चलो कि कोई नंबर ए है तो ए को अगर वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो रिजल्ट जो आएगा वो नंबर खुद ही आएगा, मतलब ए ही आएगा। तो यहाँ पर देखिए माइनस फोर बाय फाइव को वन से मल्टीप्लाई किया जा रहा है तो यहाँ पर रिजल्ट जो आएगा वो माइनस फोर बाय वन ही आएगा। ये जो प्रॉपर्टीज होती है ये कौन सी प्रॉपर्टीज होती है, ये होती है multiplicative identity property. We know that A into one is equal to A, है ना। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है, multiplicative identity property, multiplicative identity, ठीक है। तो यहां पर कौन सी फर्स्ट में मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी आपकी यूज हो रही है। सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट क्या है, माइनस का थर्टीन बाई सेवनटीन, माइनस का thirteen by seventeen into minus का two by seven is equal to minus का two by seven into minus का थर्टीन बाई सेवनटीन। अब यहां पर आप देख रहे होंगे यहां पर ऑर्डर चेंज हो रहा है। यहां पर क्या हो रहा है, A into B is equal to B into A. बस सिंपल है, ऑर्डर चेंज हो रहा है। पहले माइनस थर्टीन बाई सेवनटीन है, फिर बाद में माइनस टू बाई सेवन है, और आर एच एस में देखो पहले माइनस टू बाई सेवन है और फिर माइनस थर्टीन बाई, तो ऑर्डर चेंज हो रहा है। तो आपको पता है कि भाई ए इंटू बी जो होता है वो बी इंटू ए के इक्विवेलेंट होता है। तो ये जो प्रॉपर्टीज होती है A into B is equal to B into A, ये कौन सी प्रॉपर्टीज होती है, ये होती है हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो यहाँ पर कौन सी प्रॉपर्टी का यूज हो रहा है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टीज का यूज, ठीक है। चलिए थर्ड पार्ट करते हैं। तो थर्ड पार्ट में क्या है हमारा, माइनस का नाइनटीन बाई ट्वेंटी नाइन। आपको इस क्वेश्चन में सिर्फ प्रॉपर्टीज बतानी है, और twenty nine upon minus nineteen is equal to one. तो देखिए रिजल्ट में क्या आ रहा है हमारा, वन आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे क्या हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है एक्चुअली में रिड्यूस। देखिए minus nineteen by twenty nine into twenty nine by minus nineteen, तो नाइनटी, ट्वेंटी नाइन से ट्वेंटी नाइन रिड्यूस होगा, माइनस नाइनटीन से माइनस नाइनटीन रिड्यूस होगा, तो ओवरऑल हमारा क्या आ जाएगा, एक तरह से वन आ जाएगा। तो ये जो प्रॉपर्टीज यूज हो रही है वो कौन सी प्रॉपर्टीज यहाँ पर हो रही है, तो यहाँ पर देखिए हो क्या रहा है एक्चुअली में, यहाँ पर हो रहा है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, रेसिप्रोकल हो रहा है। माइनस नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी नाइन का रेसिप्रोकल क्या होता है, twenty nine upon minus nineteen, और जब इसको रिड्यूस करेंगे तो रिजल्ट वन आता है। तो रेसिप्रोकल मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में क्या होता है, जो रिजल्ट आता है वो वन आता है। तो यहाँ पर कौन सी प्रॉपर्टीज का यूज हो रहा है, आपको पता है ए को अगर हम इसके रेसिप्रोकल, मतलब ए को इसके रेसिप्रोकल वन बाय ए से अगर हम क्या करें, इसे सॉल्व करें तो हमारा रिजल्ट क्या आता है, वन आता है। तो ये जो प्रॉपर्टीज होती है कौन सी प्रॉपर्टीज होती है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो यहाँ पर कौन सी प्रॉपर्टीज का यूज हुआ है, multiplicative inverse property, multiplicative inverse property का यहाँ पर यूज हुआ है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.